Student go में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज का टॉपिक। हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA के बाद सरकारी नौकरी के बारे में, यानी कि हम यहाँ पर जानेंगे BA ग्रेजुएशन को कंप्लीट करने के बाद हम कौन-कौन से सरकारी नौकरी कर सकते हैं, government jobs after BA. इस वीडियो में आपको BA के बाद किए जाने वाले government Jobs के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे आने वाली और भी वीडियोस के अपडेट आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। तो आइए जानते हैं BA के बाद कौन-कौन से government Jobs हम कर सकते हैं। हर एक ग्रेजुएट पर्सन के पास गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, फिर चाहे आपने किसी भी डिग्री से ग्रेजुएशन किया हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक इसी तरह जो स्टूडेंट BA से ग्रेजुएशन करते हैं उनके पास भी गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के लिए बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। BA से ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपके पास प्राइवेट सेक्टर में भी काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप प्राइवेट सेक्टर में ही जॉब करें तो आप प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करना है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम ओनली गवर्नमेंट सेक्टर जॉब के बारे में बात करने वाले हैं। गवर्नमेंट जॉब के लिए पहले आपको कुछ एग्ज़ाम्स देने पड़ते हैं और जब आप ये एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तब आपको आपके एग्ज़ाम के हिसाब से ही आपको पोस्ट दिए जाते हैं। अगर आपको जैसे हाई लेवल का पोस्ट चाहिए गवर्नमेंट जॉब में तो आपको एग्ज़ाम भी उस टाइप का ही देना होगा, यानी कि एग्ज़ाम भी उसी लेवल का होगा। जितने भी government Jobs होते हैं उनमें से ज़्यादातर गवर्नमेंट जॉब पोजीशन में एक एज लिमिट रखी होती है अप्लाई करने की। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि आवेदकों की संख्या को सीमित रखा जा सके, तो इसलिए आपकी एज लिमिट भी Government Jobs में मैटर करती है। और गवर्नमेंट जॉब के वैकेंसी की अनाउंसमेंट भी कुछ ही समय के लिए होते हैं, कभी-कभी साल में एक बार भी होते हैं। तो आइए देखते हैं BA करने के बाद हम कौन-कौन से Government Jobs के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपके पास ऑप्शन होता है गवर्नमेंट टीचर बनने का। किसी भी गवर्नमेंट स्कूल में टीचर की जॉब करने के लिए आपको पहले टीईटी क्वालिफाई करना होता है। टीईटी का मतलब होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। अगर आप एक गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं तब आप इस टेस्ट को ज़रूर दीजिएगा। टीईटी एग्ज़ाम नेशनल लेवल यानी कि सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल दोनों ही लेवल पर कराया जाता है। एग्ज़ाम की डेट अगर आपको पता करनी है तो आप सीटीईटी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और वहां से आप एग्ज़ाम के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आपको किसी भी गवर्नमेंट स्कूल में फर्स्ट क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक टीचिंग करने की नौकरी मिल जाती है। अगर आप टीईटी एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स स्कोर करना बहुत ही ज़रूरी है।
अगर आपके ग्रेजुएशन में 60 परसेंट मार्क्स आते हैं तब आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल होते हैं, यानी कि आपको BA में 60 परसेंट स्कोर करना है। और इस एग्ज़ाम में आपके दो पेपर्स होते हैं जिन्हें आपको क्लियर करना होता है। अगर आप एक सरकारी टीचर बनना चाहते हैं तब आप टीईटी के एग्ज़ाम को क्लियर करके गवर्नमेंट जॉब आसानी से पा सकते हैं टीचर के रूप में। तो आइए देखते हैं दूसरा गवर्नमेंट जॉब कौन सा है। दूसरा आपके पास ऑप्शन होता है एसएससी, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। एसएससी में ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हुए स्टूडेंट्स के लिए हर साल काफ़ी सारे पोस्ट निकलते हैं जिनके लिए आप BA के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि BA भी ग्रेजुएशन होता है। तो जब आप BA कंप्लीट कर लेते हैं तो ग्रेजुएशन के लिए निकलने वाले पोस्टों पर आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि एसएससी एमटीएस, एसएससी सीजीएल, एसएससी सीपीओ आदि। एसएससी एक भारतीय संगठन है। ये भारत सरकार के अलग-अलग मंत्रालयों और विभागों में अलग-अलग पदों के लिए कर्मचारियों की भर्ती करवाता है। ये सबऑर्डिनेट ऑफिस के लिए भी भर्ती करता है। एसएससी सीजीएल एग्जाम पास करने के बाद आपके पास 31 अलग-अलग जॉब पोस्ट होते हैं। तो आप सोच सकते हैं जब आप एसएससी सीजीएल एग्जाम पास कर लेंगे तब आपके पास 31 जॉब पोस्ट होते हैं, जिनमें से आप किसी पर भी नौकरी कर सकते हैं। और अगर बात की जाए चांसेस के बारे में तो एसएससी में एग्ज़ाम अटेम्प्ट करने के आपके पास अनलिमिटेड चांसेस होते हैं, यानी कि आप जितनी बार चाहें उतनी बार कोशिश कर सकते हैं एसएससी को क्लियर करने की। और इसमें एक एज लिमिट होती है, बस आपको उस एज लिमिट का ध्यान रखना है, लेकिन आप जितनी बार चाहें उतनी बार अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आइए इसके बाद जानते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब के बारे में। एसएससी के बाद आपके पास ऑप्शन होता है आईबीपीएस का। आईबीपीएस का मतलब होता है इंस्टीट्यूट ऑफ पर्सनल सिलेक्शन। अगर आपका इंटरेस्ट बैंकिंग सेक्टर में है और आप बैंकिंग सेक्टर में जॉब करना चाहते हैं और आपको गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए, तब आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। आईबीपीएस एक संस्था है जो कि अलग-अलग बैंकों में अलग-अलग पदों पर कर्मचारियों की भर्ती करवाता है, यानी कि आईबीपीएस सिर्फ एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है। जब आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे तब ये आपका किसी न किसी बैंक में गवर्नमेंट जॉब लगवा देता है। तो इस तरीके से आईबीपीएस जो है ये एक ऐसी संस्था है जहाँ पर सिर्फ एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं, नौकरी आपको बैंक्स में ही मिलेंगी और बैंक का इनके साथ कांटेक्ट होता है, यानी कि आईबीपीएस क्लियर करने के बाद आपका जॉब किसी भी बैंक में लग सकता है। आईबीपीएस का पूरा नाम है इंस्टीट्यूट ऑफ पर्सनल सिलेक्शन और अगर इसे हिंदी में कहा जाए तो बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान। आईबीपीएस सार्वजनिक बैंक में पीओ, आरआरबी क्लर्क और स्पेशलिस्ट जैसे लेवल के कर्मचारियों तथा अधिकारियों की भर्ती के लिए एग्जाम कंडक्ट कराती है। आईबीपीएस के जरिए ही सार्वजनिक बैंक्स के लिए एम्प्लॉय का चयन किया जाता है। तो यदि आपको बैंक में जॉब करना है तो ये एग्ज़ाम आपको ज़रूर देना चाहिए।
आईबीपीएस एग्ज़ाम पास करने के बाद आपको जॉब किन किन बैंक में लग सकता है तो उनके नाम मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ कि आपको जॉब किस किस बैंक में मिल जाएगा। सबसे पहले आता है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, इसके बाद है Indian Overseas Bank, Punjab National Bank, Punjab and Sind Bank, Central Bank of India, UCO Bank, Dena Bank, Vijay Bank, Indian Bank, United Bank of India, Union Bank of India, Corporation Bank, Maharashtra Bank, Baroda Bank, Canara Bank, Bank of India, Andhra Bank, Syndicate Bank और इलाहाबाद बैंक। तो ये सारे कुछ बैंक्स के नाम हैं जिनमें आपकी जॉब लग जाएगी जब आप आईपीएस का एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं। आईबीपीएस एग्ज़ाम के लिए आपकी जो एज होनी चाहिए वो कम से कम 20 साल होनी चाहिए। अगर आप 20 साल से कम एज के हैं तब आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते हैं, इसलिए आपकी जो एज होनी चाहिए वो मिनिमम 20 इयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम 30 इयर्स होनी चाहिए, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप 30 साल के होने चाहिए। अगर आपकी एज 30 साल से ज़्यादा है तब भी आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते हैं, यानी कि 20 साल से 30 साल के बीच में अगर आपकी एज है तभी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं और बैंकिंग सेक्टर में Government Jobs कर सकते हैं। और इस एग्ज़ाम के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ग्रेजुएशन की डिग्री होना बेहद ज़रूरी है। जैसे कि अगर आपने BA कर रखा है तब आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं और BA के अलावा अगर आपने कोई और भी ग्रेजुएशन डिग्री की है तब भी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। और इसमें एग्ज़ाम के तीन स्टेज होते हैं। पहला होता है प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम, दूसरा मेंस एग्ज़ाम और तीसरा होता है आपका इंटरव्यू। लेकिन जो एग्ज़ाम बैंक क्लर्क के लिए होता है उसमें दो ही स्टेज होते हैं एग्जामिनेशन के। पहला स्टेज होता है प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम और दूसरा स्टेज होता है मेंस एग्ज़ाम। तीसरा स्टेज जो इंटरव्यू होता है वो क्लर्क में नहीं लिया जाता है, तो इसमें आपका इंटरव्यू नहीं लिया जाता, इसीलिए एग्ज़ाम के इसमें दो ही स्टेज होते हैं। और आईबीपीएस एग्ज़ाम के लिए 10 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट हर साल अप्लाई करते हैं, तो इसमें जो कंपटीशन है ये भी काफ़ी ज़्यादा है, तो आपको इसमें मेहनत करने की बहुत ज़रूरत है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। तो आइए इसके बाद हम जानते हैं कि आईबीपीएस के अलावा और कौन-कौन से Government Jobs हम BA कोर्स को कंप्लीट करने के बाद कर सकते हैं। इसके बाद आता है UPSC. इसका नाम आपने पहले भी सुना होगा UPSC. और UPSC के टॉपिक पर हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें आपको UPSC के बारे में शुरू से अंत तक पूरी जानकारी मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन में वो वीडियो शो हो रहा है, वहाँ पर आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आइए बात करते हैं UPSC के बारे में। सबसे पहले हम आपको UPSC की फुल फॉर्म बता देते हैं। UPSC की फुल फॉर्म है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, इसे हिंदी में कहते हैं संघ लोक सेवा आयोग।
UPSC जो है ये आईएएस, आईपीएस यानी कि सिविल सर्विस जैसे कई अन्य ग्रेड ए और ग्रेड बी के लिए अधिकारियों की भर्ती करता है। UPSC एक संस्था है। ये संस्था civil service exams, IFS, IAS, ESE, NDA, CDS और एससीआरए जैसे लगभग 24 पोस्ट के लिए एग्जाम्स कंडक्ट कराती है। और इसके लिए अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपकी एज जो होनी चाहिए वो मिनिमम 21 इयर्स से मैक्सिमम 32 इयर्स होनी चाहिए। अगर आप 21 साल से कम उम्र के हैं तब भी आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते, और अगर आप 32 साल से ज़्यादा उम्र के हैं तब भी आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते। और अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तब आपको एज रिलैक्सेशन पाँच साल का मिलेगा, यानी कि पाँच साल की आपको छूट दी जाती है। और इसके लिए आपको भारतीय नागरिक होना बेहद ज़रूरी है। अगर आप आईएएस, आईएफएस या फिर आईपीएस एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो इसके लिए आपको भारतीय नागरिक होना बेहद ज़रूरी है। अगर बात की जाए इस एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करने के नंबर के बारे में तो आप छः बार इस एग्ज़ाम को अटैम्प्ट कर सकते हैं अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। तो इसके बारे में अगर आपको जानना है, पूरी जानकारी चाहिए तो आप UPSC के बारे में जो वीडियो बना रखी है हमने, उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें आपको केवल UPSC के बारे में ही पूरी जानकारी दी हुई है, तो उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो आइए इसके बाद आगे हम बात करते हैं कि इसके अलावा और कौन सी सरकारी नौकरी के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। तो UPSC के बाद आता है बीडीओ। बीडीओ का मतलब है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। बीडीओ बनने के लिए आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, जो कि आप BA के बाद ग्रेजुएट हो ही जाते हैं। बीडीओ एक हाई लेवल की जॉब है। इसके लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए उसमें आपका एज 21 से लेकर के 40 होना चाहिए, यानी कि मिनिमम एज आपकी 21 होनी चाहिए और मैक्सिमम 40 होनी चाहिए। जो भी स्टूडेंट्स ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए तीन साल की छूट है एज में, और जो स्टूडेंट्स एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन है, यानी कि उनके लिए एज में पाँच साल की छूट है। बीडीओ का जिस भी किसी एरिया में जॉब लगता है वहाँ के विकास कार्यों की देखभाल करना बीडीओ का काम होता है। बीडीओ यानी कि block development officer block level पर गांव के विकास योजनाओं जैसे कि निर्धन आवास, वृद्धावस्था पेंशन, कृषि योजनाओं आदि से जुड़े कामों को पूरा करते हैं। तो ये है बीडीओ का काम, यानी कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर का काम, और ये एक हाई लेवल का जॉब है। तो आप ग्रेजुएशन पूरा करने के बाद इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और ये भी एक गवर्नमेंट जॉब है।
तो जब आप BA कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तब आप ग्रेजुएट हो जाते हैं और ग्रेजुएट होने के बाद आपके पास गवर्नमेंट नौकरी के इतने सारे ऑप्शंस होते हैं। आप इनमें से अपने इंटरेस्ट के हिसाब से किसी भी गवर्नमेंट नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसका एग्ज़ाम क्लियर करके गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। तो आपको हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप सब में शेयर कीजिए। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। Thank you so much for watching this video.